Welcome back to stock market. आज हम बात करने वाले हैं PTC India लिमिटेड में लोअर सर्किट क्यों लगा है। आपको पता होना चाहिए कंपनी के जो रिजल्ट है वो सात तारीख को अनाउंस हुए हैं, तो रिजल्ट पे पूरी प्रतिक्रिया आपको देखने को मिली है। तो चलिए देखते हैं कंपनी का यहाँ पे रिजल्ट आया कैसा है। तो स्टैंड लोन बेसिस पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले समझिए कि जो डेटा गिवन है यहाँ पे वो लाख में प्रेजेंट किया गया है। इनकम अगर आप देखेंगे यहाँ पे इस क्वार्टर में, तो इस क्वार्टर में आई है छियालीस सौ पाँच करोड़ की इनकम। पिछले क्वार्टर में देखेंगे तो चार हज़ार अठारह करोड़ की चार हज़ार अठारह करोड़ की इनकम। एक साल पहले देखेंगे तो इक्यावन सौ चौबीस करोड़ की इनकम। तो कह सकते हैं यहाँ पे इनकम जो है क्वार्टर क्वार्टर तो ज़्यादा है, लेकिन साल दर साल कम है। अब बात कर लेते हैं एक्सपेंस की। तो अगर आप यहाँ पे टोटल एक्सपेंस देखेंगे तो इस क्वार्टर में कंपनी ने चार हज़ार पाँच सौ बीस करोड़ का एक्सपेंस खर्च किया, पिछले क्वार्टर में तीन हज़ार नौ सौ उन्नीस करोड़ का खर्च किया था, एक साल पहले उनचास सौ तिहत्तर करोड़ का एक्सपेंस खर्च किया था। तो एक्सपेंस कंपनी ने अब की बार ज़्यादा खर्च किया है पिछले क्वार्टर के मुकाबले, पिछले साल के मुकाबले थोड़ा सा कम खर्च किया है। इस वजह से यहाँ पे क्या है, जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ रहा है वो कम आ रहा है। अगर आप प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखेंगे तो इस क्वार्टर में चौरासी करोड़ का प्रॉफिट देखने को मिला, पिछले क्वार्टर में निन्यानवे करोड़ का प्रॉफिट था, एक साल पहले एक सौ इक्यावन करोड़ का प्रॉफिट था। तो कह सकते हैं पीबीटी जो है हमें यहाँ पर, वो हमें यहाँ पर कम होते हुए देखने को मिला है क्वार्टर क्वार्टर, और साल दर साल देखेंगे तो भी यहाँ पे कम देखने को मिला है। तो जो पीबीटी है वो माइनस में आ रहा है, कह सकते हैं पिछले क्वार्टर और पिछले साल की तुलना में अगर हम कंपेयर करेंगे तो। बाकी अगर हम यहाँ पे देखें फाइनल प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, तो यहाँ पे देख सकते हैं बासठ करोड़ का फाइनल प्रॉफिट आया। पिछले क्वार्टर में तिहत्तर करोड़ का था, एक साल पहले एक सौ बारह करोड़ का था। तो यहाँ पे भी साफ नजर आ रहा है कि कंपनी का जो प्रॉफिट है वो कम हुआ है क्वार्टर क्वार्टर पे भी, ईयर ऑन ईयर पे भी। तो चलिए देख लेते हैं कंसोलिडेटेड बेसिस पे कंपनी का कैसे परफॉर्मेंस है। तो यहाँ पे जो डेटा शो हो रहा है लाख में हो रहा है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं इनकम इस क्वार्टर में कंपनी की कितनी आई है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो उनचास सौ एक करोड़ की इनकम है इस क्वार्टर में, पिछले क्वार्टर में चार हज़ार तीन सौ दस करोड़ की इनकम थी, एक साल पहले चौवन सौ चौहत्तर करोड़ की इनकम थी। यहाँ पे इनकम जो है ज़्यादा आई है क्वार्टर क्वार्टर, लेकिन साल दर साल देखेंगे तो इनकम कम है। बात करें हम यहाँ पे एक्सपेंस की, तो अगर आप यहाँ पे एक्सपेंस देखेंगे तो एक्सपेंस हमें ऑलमोस्ट देखने को मिला इस क्वार्टर में सैंतालीस सौ सोलह करोड़ का। पिछले क्वार्टर में चार हज़ार एक सौ अट्ठाईस करोड़ का, एक साल पहले था कितना बावन सौ बारह करोड़ का। तो यहाँ पे एक्सपेंस कंपनी ने ज़्यादा खर्च किया पिछले क्वार्टर की तुलना में, और पिछले साल की तुलना में देखें तो कम खर्च किया है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखेंगे तो इस क्वार्टर में एक सौ पचासी करोड़ का प्रॉफिट है, पिछले क्वार्टर में एक सौ इक्यासी करोड़ का प्रॉफिट था, एक साल पहले दो सौ इकसठ करोड़ का प्रॉफिट था। तो पीबीटी यहाँ पे क्वार्टर क्वार्टर तो ज़्यादा है, लेकिन साल दर साल यहाँ पे कम देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट देखेंगे तो नेट प्रॉफिट एक सौ अड़तीस करोड़ है, पिछले क्वार्टर में एक सौ पैंतीस करोड़ था, एक साल पहले एक सौ पचानवे करोड़ का था। तो नेट प्रॉफिट यहाँ पे ज़्यादा आ रहा है क्वार्टर क्वार्टर, लेकिन साल दर साल कम आ रहा है। तो आपको ये चीज़ पता चल गई कि कंपनी के जो रिजल्ट है वो कैसे आए हैं। अगर मैं फिर से ओवरव्यू दे दूँ फास्टली, अगर मैं रिकैप करूँ तो यहाँ पे जो स्टैंड लोन बेसिस पर रिजल्ट है वो वीक है। क्यों वीक है? क्योंकि क्वार्टर क्वार्टर भी वीक है, क्वार्टर क्वार्टर भी अच्छा नहीं है, ईयर ऑन ईयर पे भी अच्छा नहीं है स्टैंड लोन में। अगर हम बात करें कंसोलिडेटेड में तो कह सकते हैं थोड़ा सा वीक है, क्योंकि क्वार्टर क्वार्टर उसमें भी अच्छा नहीं है, साल दर साल अच्छा है। तो ऑल ओवर जो है वो वीकनेस देखने को मिल रही थी, इसीलिए आज के दिन स्टॉक में गिरावट हुई है। सात तारीख को जब कंपनी ने रिजल्ट अनाउंस किया उसके बाद लोगों ने देखा कि रिजल्ट जो है वो वीक है, स्टैंड लोन भी अच्छे नहीं है, कंसोलिडेटेड में भी कुछ खास नहीं है, इसीलिए आज के दिन इसमें लोअर सर्किट लगा है, बड़े प्लेयर्स ने यहाँ पे क्वांटिटी एग्जिट की है।
आ चुके स्टॉक के चार्ट में देखिए वॉल्यूम के साथ आपको दिख रहा है कि आज काफ़ी अच्छा खासा वॉल्यूम आया है, हालांकि कल के मुकाबले कम वॉल्यूम है, लेकिन आज वॉल्यूम जो है वो ज़्यादा नहीं, लेकिन प्राइस ज़्यादा आज फ्लक्चुएट हुआ है। कल के दिन देखेंगे यानी सात तारीख को देखेंगे तो उसमें बहुत बड़ा यहाँ पर जहाँ पे ओपनिंग हुआ बहुत आसपास उसके क्लोज हुआ, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखें तो ओपनिंग और क्लोजिंग में बहुत बड़ा गैप है। तो देखिए यहाँ पे और कितनी गिरावट हो सकती है ये आप पूछना चाहेंगे तो ज़रूर मैं आपको बताता हूँ कि इसमें अगर आप गिरावट आपको देखने को मिलती है तो 80 तक मेरे हिसाब से स्टॉक आ सकता है, उसके नीचे जाना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। डेफिनेटली 80 जाएगा तो वहाँ पर एक बायर्स ट्राई करेंगे स्टॉक को ऊपर ले जाने के लिए और फिर से स्टॉक थोड़ा सा अपसाइड की रैली दे करके पिचासी के आसपास फिर से आ जाएगा। तो ज़रूर अगर आप 80 से पिचासी तक जाना चाहते हैं तो जब ये स्टॉक 80 पे आए तो वहाँ पे बाय करके आप पिचासी पे सेल कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो अस-, अ, 80 का लेवल है ये एक डिमांड एरिया है। जब स्टॉक यहाँ पे आएगा तो ज़रूर बायर्स आएंगे, ट्राई करेंगे स्टॉक बाय, अ, इसमें बाइंग मोमेंटम भी आपको तब देखने को मिल सकता है। और यहाँ पे डिविडेंड भी अनाउंस होने वाला है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं डिविडेंड की यहाँ पर पूरा जो, अ, यहाँ पे शो हो रहा है डिविडेंड के बारे में। अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो पता चल जाएगा कि 15 दिसंबर को पाँच रुपये अस्सी पैसे का डिविडेंड देने वाली कंपनी। तो जब डिविडेंड देने वाली होती है उसके पहले जनरली हम लोग क्या देखते हैं कि एक मोमेंटम आता है, लेकिन अगर हम केवल उस मोमेंटम को कैप्चर करने के चक्कर में रहेंगे तो हमें, तो हमें कोई फायदा ज़्यादा मिलेगा नहीं। क्योंकि देखिए होता दे-, नहीं होता क्या है, हम लोग डिविडेंड के चक्कर में अगर स्टॉक को बाय करते हैं तो उसमें भी हमारा लॉस हो सकता है। क्यों? क्योंकि जी-, जब हम देखते हैं कि डिविडेंड आने वाला है तो हम लोग बाय करते हैं। बाय करने पे अगर स्टॉक पाँच रुपए से नीचे चला गया, पाँच रुपए से नीचे चला गया तो खुद सोचिए डिविडेंड का पैसा तो आपका फिर चला ही गया ना, डिविडेंड का, क्योंकि पाँच रुपए आपको मिलना था और अब जब डिविडेंड मिल भी रहा है उसके बाद भी स्टॉक अगर पाँच रुपए नीचे आ गया तो आपका ओवरऑल कोई भी प्रॉफिट नहीं हुआ। इसीलिए डि-, डिविडेंड के चक्कर में किसी स्टॉक को मत बाय करिए। अगर आपको लगता है कि टेक्निकली स्टॉक अच्छा है, अभी इस लेवल पे बाय करना चाहिए तभी बाय करिए, अन्यथा बाय करने की आवश्यकता नहीं है। और टारगेट मैंने बताया था उसके आसपास स्टॉक चला गया था और विक जो है आपको ऊपर साइड देखने को मिलेगी, यहाँ तक टारगेट हिट भी हो चुका है। प-, अ, पिचानवे पॉइंट पैंतालीस के आसपास मैंने टारगेट बताया था और ये लाइन मैंने बहुत पहले ड्रॉ करके रखी है, तो वहां तक स्टॉक गया, उसके बाद फिर से वहां पे सेलर आया स्टॉक को नीचे लेके, तो अब यहाँ से अस्सी तक आ सकता है, अस्सी पे आप चाहें तो बाय करके पिचासी पे सेल कर सकते हैं। अच्छा खासा यहाँ से आप मोमेंटम कैप्चर कर सकते हैं।